हमको यह तय करना पड़ेगा कि आतंकवाद का सबसे बड़ा समर्थक दरअसल कौन है, pakistan ही है या अब आतंकवाद का सबसे बड़ा समर्थक जो है Canada हो गया है। अब तक हम pakistan को दुनिया का सबसे बड़ा आतंकवाद का समर्थक देश कहते हैं, मानते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि pakistan भारत में टेररिस्टों को एक्सपोर्ट करता है। pakistan अपने मुल्क में अपनी सरजमी पर बाकायदा आतंकवादियों को तैयार करता है। बीते कुछ सालों में दुनिया के जितने बड़े बड़े आतंकी हमले हुए, पूरी दुनिया में जो भी बड़े आतंकी हमले हुए, उनका लिंक कहीं ना कहीं pakistan में मिला। उन आतंकियों का लिंक कहीं ना कहीं pakistan में मिला। और pakistan आतंकवाद के मुद्दे पर लगातार जिस तरह का रवैया अपनाता है, उसके कारण हम pakistan को दुनिया का सबसे बड़ा आतंकवाद का समर्थक और यहां तक कि उसको आतंकी मुल्क भी मानते हैं। हम भारतीय तो बिल्कुल मानते हैं, दुनिया माने ना माने, और हमारे पास इसके बड़े ठोस कारण हैं। लेकिन अब हमको यह तय करना पड़ेगा कि आतंकवाद का सबसे बड़ा समर्थक दरअसल कौन है, pakistan ही है या अब आतंकवाद का सबसे बड़ा समर्थक जो है Canada हो गया है। क्योंकि Canada में पिछले दिनों ऐसा कुछ हुआ जिसके बाद अब हमें सोचना पड़ेगा, अब हमें देखना पड़ेगा कि क्या Canada pakistan से भी आगे निकल गया, क्या Canada दरअसल pakistan से आगे जाकर आतंकवाद का pakistan से भी बड़ा समर्थक देश बन गया। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि पहली बार दुनिया में पहली बार ऐसा हुआ कि एक देश की संसद में बाकायदा एक ऐसे व्यक्ति को श्रद्धांजलि दी गई, एक ऐसे व्यक्ति की मौत पर मौन रखा गया जिसके सीधे सीधे आतंकवाद से लेकर जो है जिसके लिंक जुड़े हुए हैं। आप समझ गए होंगे मैं hardeep singh nijjar की बात कर रहा हूं। यह hardeep singh nijjar खालिस्तानी आतंकवादी है जिसकी पिछले साल Canada में एक एक गुरुद्वारे के बाहर किसी ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। जिस hardeep singh nijjar को Canada की संसद में बाकायदा मौन रख के श्रद्धांजलि दी गई, वो 10 लाख का इनामी इनामी आतंकी है। सोचिए, भारत ने उसके ऊपर 10 लाख का जो है इनाम घोषित कर रखा है। वो खालिस्तानी आतंकी है और उसको पकड़ने के लिए 10 लाख का इनाम भारत ने रखा। इसके अलावा ये खालिस्तानी आतंकी hardeep singh nijjar बाकायदा इंटरपोल की लिस्ट में भी इसको शामिल किया गया। 10 लाख का इनामी आतंकी इंटरपोल में जिसका नाम है, जिसका जिसका सीधा सीधा लिंक जो है खालिस्तानी टाइगर फोर्स से, उसको लेकर के उसको श्रद्धांजलि दी गई। भारत ने इस पर कड़ा विरोध जताया, लेकिन विरोध जताने से क्या होगा जब पहली बार दुनिया की किसी संसद के अंदर एक आतंकवादी की मौत पर अगर इस तरह से मौन रखा जाएगा तो फिर अब आप इसके इसके बाद जो मर्जी संदेश दें, लेकिन एक संदेश तो चला गया कि आतंकवाद को लेकर भी इस तरह से ग्लोरीफाई करने में जो है Canada Pakistan से पीछे नहीं है। हम Pakistan पे कहते हैं कि Pakistan आतंकवाद को ग्लोरीफाई करता है, लेकिन Canada उससे कहीं आगे निकल गया। जो दुनिया में नहीं हुआ वो Canada में हुआ है। लेकिन Canada में जो कुछ हो रहा है ये पहली बार नहीं हो रहा है। मतलब ये तो जरूर है कि एक आतंकी को जिस तरह से श्रद्धांजलि दी गई वो पहली बार हुआ, लेकिन आतंकवाद का सपोर्टर आज से नहीं, Canada 40 साल से आतंकवाद का सपोर्टर है। अभी पिछले दिनों 23 जून को जो है कनिष्क जो विमान हादसा हुआ था, कनिष्क विमान में जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, इंडियन एयरलाइंस का जो एयर इंडिया का जो विमान कनिष्क है उसमें जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, उसके तार भी Canada Canada के अंदर जो खालिस्तानी आतंकी हैं उनके साथ जुड़े हुए हैं। और सीधे सीधे इस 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 ये जो कनिष्क विमान दुर्घटना थी इसके पीछे खालिस्तानी आतंकवादियों का हाथ था। इसमें सोचिए कि तीन सौ उनतालीस लोगों की जान गई और इसमें ज्यादातर मरने वाले जिन लोगों की जान गई वो सब कनाडाई मूल के नागरिक थे।
23 जून उन्नीस फ्लाइट कनिष्क एक पर खालिस्तानी आतंकी बब्बर खालसा द्वारा विस्फोटक हमला किया गया, जिसमें तीन सौ उनतीस यात्रियों की मौत हुई, जिनमें दो सौ अड़सठ Canada के नागरिक थे।
Good evening. It's one of the worst air disasters ever, and it's taken more Canadian lives than any other crash in history.
We, we saw a uh, large rectangular object that appeared to be of a pyramid shape floating in the water over there.
Very quickly realized that uh, there would probably be no survivors.
329 people, 86 of them children, are dead.
लेकिन उसके बावजूद 40 साल हो गए, लेकिन Canada ने आज तक इसकी जांच पूरी नहीं की है। Canada की पुलिस इसकी जांच अभी तक कर ही रही है, उनतालीस साल बाद भी उसके हाथ कुछ नहीं आया, वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंची। और इस मामले में जितने लोग पकड़े गए थे, जो खालिस्तानी आतंकी जितने थे, उन सबको किसी न किसी वजह से रिहा कर दिया गया। यह अलग बात है कि इनमें से कई लोगों की किसी न किसी वजह से इनकी जान चली गई, लेकिन लेकिन अगर कानूनी रूप से देखें तो कानूनी रूप से किसी के खिलाफ Canada की सरकार ने, Canada ने आज तक कार्रवाई नहीं की, वो आज तक जांच कर रही है। इस मामले में सीबीआई ने बाकायदा ये अपनी ओर से ये कहा था कि भाई हम इस जांच में आ, आ, इस जांच को किसी सिरे तक पहुंचाना चाहते हैं। भारत ने ऑफर किया था कि सीबीआई इस मामले की जांच करे, लेकिन Canada ने उसकी भी अनुमति नहीं दी। तो आप सोचिए कि उनतालीस चालीस साल से जो है Canada जो है आतंकवाद का समर्थक देश रहा है और इसलिए उसके उसकी सरजमीन पर खालिस्तानी आतंकी जो है उनको वो पालता पोसता रहा है, कभी कोई एक्शन नहीं लेता। khalistan में जिस तरह से Canada के अंदर जिस तरह से खालिस्तानी आतंकवादी बाकायदा भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की जो है आ, मौत को लेकर इंदिरा गांधी की जो हत्या हुई थी, उस हत्या की झांकियां निकालते हैं, उसमें उस इंदिरा गांधी को गोली मारते हुए दिखाते हैं, जिस तरह से तिरंगे का अपमान करते हैं, उसको लेकर Canada ने आज तक कोई कार्रवाई नहीं की है। तो ये दिखाता है कि Canada जो है वो किस तरह से आतंकवाद के मसले पर, जो आतंकवाद का एक समर्थक देश बनकर रह गया। और ये भी आपको बता दूं, आज Justin Trudeau जो है वो जिस तरह से खालिस्तानी आतंकवादियों के हाथों में खेल रहे हैं, उनके पिता थे, जब कनिष्क विमान दुर्घटना हुई थी तब उनके पिता वहां पर Canada के प्रधानमंत्री थे और उनका उन, उन्होंने इस पूरे चलन की शुरुआत की थी जिसको आज उनका बेटा आगे बढ़ा रहा है। Canada की संसद ने जब इस, इस खालिस्तानी आतंकी को जब श्रद्धांजलि दी, सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि पूरी संसद में किसी ने इसका विरोध नहीं किया। आप सोचिए ये किस तरह का देश Canada बन गया। अगर भारत जैसी जगह पर किसी और मुल्क में होता तो कहीं ना कहीं विरोध की आवाज सुनाई देती। हो सकता है भारत में अगर कभी भी कुछ कुछ भी होगा तो फिर जो है चार लोग, भारत में तो देखिए कि स्वतंत्रता सेनानी जो वीर सावरकर है, अगर उनको आप श्रद्धांजलि देने लगेंगे तो कांग्रेस यहां से वॉकआउट कर जाएगी। तो वहां यहां पर इस तरह का विरोध देखने को आपको कहीं ना कहीं मिल जाएगा कि दुनिया के किसी भी हिस्से में आपको दिख जाएगा। लेकिन Canada में किसी भी सांसद ने इसका विरोध तक नहीं किया। ये बात बहुत चुभने वाली है, बहुत बहुत बात बहुत हैरान करने वाली है। और एक आतंकी के लिए इस तरह का प्यार जो Canada दिखा रहा है, और वो वो कहता है कि एक जो hardeep singh nijjar है, ये दरअसल एक बड़ा एक आम आदमी था और बड़ा इस तरह का इस इस, इस तरह से कह के उसको ग्लोरीफाई कर रहा है, जबकि सच तो ये है कि ये निज्जर जो है जिसके बारे में कहा जाता है वो वो अवैध रूप से Canada में घुसा था, उसके पास जो है पासपोर्ट वीजा भी नहीं था, इस तरह से घुसा था, उसके बारे में जो जानकारी है। और अगर Canada कहता है कि भाई ये भारतीय मूल का नागरिक, आम नागरिक को हम इस तरह से श्रद्धांजलि दे रहे हैं, तो सवाल ये कि 50 से ज्यादा भारतीय मूल के नागरिक जो है पिछले पांच साल में Canada में उनकी मौत हो चुकी है किसी न किसी वजह से। तो आज तक कभी किसी के लिए श्रद्धांजलि सभा का आयोजन नहीं किया गया, लेकिन इसके लिए किया जा रहा है। तो ये जो प्यार है ये क्या दिखा रहा है? सबसे बड़ी समस्या जानते हैं क्या है? सबसे बड़ी समस्या ये है कि दुनिया आज तक आतंकवाद का कोई डेफिनेशन, कोई परिभाषा ही तय नहीं कर पाई है। तो दिक्कत यह है कि दुनिया ने आज तक आतंकवाद की कोई परिभाषा ही तय नहीं की है। किसी के लिए कोई आतंकवादी है और किसी के लिए कोई वो स्वतंत्रता सेनानी लड़ाका हो जाता है। बीबीसी जैसा जो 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 मीडिया ऑर्गेनाइजेशन है वो आतंकवादी सिर्फ अपने मुल्क में जो उनके खिलाफ हथियार उठाता है उनको आतंकवादी मानेगा पश्चिम के नजरिए से, लेकिन भारत में कश्मीर में जो आतंकी आतंकवादी जो हैं लगातार निर्दोष लोगों को मारते हैं उनको वो गनमैन कहता, आतंकी कहता ही नहीं। तो इसी तरह की दिक्कत यह है कि हमास को कुछ लोग आतंकवादी के संगठन मानते हैं, कुछ लोग उसको मानते हैं कि वो तो इसराइल को के खिलाफ लड़ने वाले स्वतंत्रता सेनानी हैं जो फिलिस्तीन को आजाद कराने के लिए लड़ रहे हैं, तो कुछ लोग उनको स्वतंत्रता सेनानी कहते हैं, कुछ लोग हमास को आतंकवादी कहते हैं। तो दुनिया के सामने दिक्कत यह है कि हमने आज तक आतंकवाद की परिभाषा ही तय नहीं की है, तो फिर आतंकवाद से हम लड़ेंगे कैसे? लेकिन मैं कहता हूं कि जो कनिष्क विमान के साथ हुआ, जिस तरह से इसको उड़ा दिया गया, ये मॉन्ट्रियल से दिल्ली आ रहा था और जैसा मैंने बताया 23 जून उन्नीस सौ पचासी को इसमें जो है बम रखा गया और बम जो है वो बीच में फटा और वहां पर जो है लंदन उतरने से पहले ये विमान की चीथड़े उड़ गए और ये विमान जो है इसके किस, इसमें कोई भी नागरिक जो है, कोई भी क्रू मेंबर इसमें सुरक्षित नहीं बचा।
23 जून 1985 फ्लाइट Kanishka 182 पर खालिस्तानी आतंकी बब्बर खालसा द्वारा विस्फोटक हमला किया गया, जिसमें तीन सौ उनतीस यात्रियों की मौत हुई, जिनमें दो सौ अड़सठ Canada के नागरिक थे।
कई लोग तो इसमें सिख थे, कई लोग इसमें जो इसके इसके पायलट थे वो भी सिख थे, तो इसमें सिख लोग भी थे जिनकी जान गई और उनको निशाना किसने बनाया? खालिस्तानी आतंकवादियों ने बनाया। और इतना बड़ा विमान जो बम ब्लास्ट होता है उसको लेकर भी कोई क्लैरिटी नहीं है Canada जैसे देश में। इसको लेकर भी जो है लोगों को न्याय मिले, इंसाफ मिले, उसको लेकर कोई पॉलिटिकल विल नहीं दिखाई देती। उसको लेकर भी Canada जो है वो कभी कुछ कभी कुछ कहता रहा है। इसलिए सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि आतंकवाद को लेकर कोई दुनिया की एक पॉलिसी नहीं है और इसीलिए आतंकवादी हमलों में दुनिया भर में लोग मारे जा रहे हैं और इस तरह के आतंकवाद होता रहता है। जो कनिष्क विमान जो बम ब्लास्ट था वो जो 9/11 अमेरिका में हुआ था उससे पहले ये सबसे बड़ा विमान इस तरह का हादसा था, सबसे बड़ा आतंकवादी घटना थी विमान को लेकर, क्योंकि उसके बाद तो 9/11 में भी विमानों को इस्तेमाल किया गया था और उसमें तो हजारों लोगों की जान गई थी। तो उससे 9/11 से पहले कनिष्क वाला जो पूरा बॉम्ब ब्लास्ट था वो सबसे बड़ी आतंकी घटना थी। लेकिन इस आतंकी घटना को लेकर Canada में कुछ नहीं हुआ, किसी को हमने न्याय मिलते नहीं देखा, किसी को सजा मिलते नहीं देखी। और अब देख रहे हैं कि एक आतंकवादी के लिए बाकायदा Canada के जो है संसद में इतना प्यार उमड़ता है। तो ऐसे में सवाल फिर हमारे सामने है कि हम आतंकवाद से कैसे लड़ेंगे। और सबसे बड़ा सवाल जो मुझे लगता है आज हमारे सामने यह है कि हम Pakistan और Canada इनमें से किसको आतंकवाद का ज्यादा बड़ा समर्थक देश माने, क्योंकि Canada तो लगता है कि आ, Pakistan का भी रिकॉर्ड तोड़ने पर आमादा है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।